अगर आप शराब बनाने की फैक्ट्री, I mean distillery में काम करते हो तो चाहे सैलरी ज़्यादा हो ना हो, एटलीस्ट एक चीज़ तो पक्की हो गई कि रोज़ का एक क्वार्टर तो मिल ही जाएगा, है ना। लेकिन अगर मालिक कमीना हो और आपको एक बूंद भी विस्की ना दे तो फिर क्या करे? ऐसे में काम आता है इंसान का सबसे असली दोस्त, जी हाँ, एक डॉग, हमारा जो सबसे बेस्ट फ्रेंड होता है। और वो भी कोई ऐसा वैसा डॉग नहीं, Copper Dog. Hi guys, welcome to MB's Man Cave and yes, आज के विस्की वेंसडे में हम कर रहे हैं review Copper Dog blended malt Scotch whisky का। It's a very exciting new entry, एक रिसेंटली लॉन्च्ड विस्की है and I was really really looking forward to trying it, क्योंकि काफ़ी कुछ सुना है मैंने इस विस्की के बारे में और काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी भी है इस विस्की। बट स्टोरी जाने से पहले let's make a small pour because एक नई बॉटल है, सो थोड़ा टाइम देना चाहिए विस्की को खुलने का। Let's hear the sound first. Nice, and let's pour a small one. एक विस्की आती है Black Dog, जिसका एक्चुअली में डॉग से कोई लेना देना नहीं है, और अब आई है Copper Dog, जिसका अगेन डॉग से कोई लेना देना नहीं है। Copper Dog क्या मतलब होता है इसका? Copper Dog एक पाइप होती थी, कॉपर की पाइप, जो डिस्टिलरी में काम करने वाले जो वर्कर्स हैं अपनी ट्राउजर्स के अंदर, अपनी पैंट के अंदर टांग के रखते थे। उस पाइप के अंदर एक तरफ वो एक क्वार्टर, एक सिक्के को ग्लू कर देते थे और दूसरी तरफ से उसे वो खोलते थे, उसमें विस्की भरते थे और फिर कॉक से बंद करके वापस अपनी पैंट में डाल के अपने घर ले जाते थे, ताकि एटलीस्ट उनका उस रात का तो जुगाड़ हो जाए। उसके बाद वो लोग पहुंचते थे क्रेगलकी होटल में, जहां पर ज़्यादातर सारे वर्कर्स मिलते थे, इकट्ठा होते थे और अपने पूरे दिन की कहानी सुनाते थे और वहाँ पर खोलते थे अपना Copper Dog और उसे साथ में बैठ के पीते थे। और जिस होटल में वो बैठते थे, the क्रेगलकी होटल, वहीं पर इस विस्की को पहली बार बनाया भी गया। उन लोगों के, उन वर्कर्स की कहानियों से इंस्पायर होके इस विस्की को बनाया गया। एक ब्लेंडेड मॉल्ट विस्की है, यानी कि एक स्पेसिफिक डिस्टिलरी में इसे नहीं बनाया जाता है, अलग अलग डिस्टिलरी से single malt व्हिस्कीज मंगाकर उसे ब्लेंड किया जाता है। And in this particular bottle इसमें डाली जाती हैं, ब्लेंड की जाती हैं 8 डिफरेंट सिंगल मॉल्ट्स, और वो आठों सिंगल मॉल्ट्स आती हैं स्पेसाइड रीजन से। Speyside region, as you guys know, is known for its very delicate, soft, fruity, floral whiskies. तो बिल्कुल भी स्मोक आप इस विस्की से एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। You will expect a lighter whisky with a very delicate taste profile. कौन सी 8 सिंगल मॉल्ट्स विस्कीज इसमें यूज़ करी जाती हैं, ये कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि डियाजियो जो इस विस्की को ओन करता है आज की डेट में, they own around 20 to 25 distilleries just in Speyside region. तो कहना मुश्किल है कि कौन कौन सी सिंगल मॉल्ट्स इसमें यूज़ करी जाती हैं। कुछ फेमस डिस्टिलरीज जो है स्पेसाइड की own by Diageo are Cardhu, Dufftown, जहाँ से आपकी सिंगलटन विस्की भी आती है। सिंगलटन की एक अलग से डिस्टिलरी भी है। I mean there are many many more whiskies. अगर मैं नाम गिनाने लग जाऊँगा तो वीडियो ऐसे ही लंबा चला जाएगा। वैसे मेरे वीडियो आजकल काफ़ी लंबे जाते हैं, बट लाइक करो वीडियो को यार, जल्दी से लाइक करो वीडियो को, उसके बाद ही हम रिव्यू करें <laughs> शुरू करेंगे। Like the video and subscribe if you haven't subscribe to the channel. और दोस्तों आज का हमारा वीडियो स्पॉन्सर किया है हमारे चैनल के सब्सक्राइबर मिस्टर शिवराज म्हात्रे जी ने, जो कि एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं और एक राइटर भी हैं। उन्होंने रिसेंटली एक बुक लिखी है जिसका नाम है simple logic for share market, जिसमें वो समझाते हैं कि कैसे आप भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं और उसका फ़ायदा उठा सकते हैं बिना कोई डीप स्टडी करे हुए। ये बुक मैंने भी पढ़ी है, मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है and I got some really good tips. तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं then you can go to Amazon, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। It's an e book, तो ईजिली आप इसे अपने मोबाइल में पढ़ सकते हैं या अपने कंप्यूटर पर, जहाँ भी आप फ्री हैं, थोड़ा टाइम मिलता है, you can just open the book and start reading it. So check out the link in the description. तो जब हम बात करते हैं एक ब्लेंडेड मॉल्ट विस्की की, एक ऐसी विस्की जो स्पेसाइड रीजन से आ रही है, नाम काफ़ी अजीबो गरीब सा रखा है उन्होंने, तो एक बहुत ही ऑब्वियस सा कंपैरिजन बनता है मंकी शोल्डर के साथ। मंकी शोल्डर एक ऐसी विस्की है जिसने पिछले 4-5 सालों में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन करी है all over the world, not just in India. तो शायद कहीं ना कहीं कोशिश करी जा रही है कि उस पॉपुलैरिटी का फ़ायदा उठाया जाए। And there is nothing wrong in that. अगर एक अच्छी चीज़ पॉपुलर हो रही है और उसके जैसी हमें और चीज़ें भी मिल रही हैं, then it's good for consumers, because ultimately हमारे पास वैरायटी इतनी मिल रही है ट्राई करने को। और अगर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या ट्राई करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए, then don't worry, मैं हूँ ना आप लोगों को बताने के लिए। लेकिन सिर्फ यही सिमिलैरिटीज़ नहीं है मंकी शोल्डर के साथ इस विस्की की। There is another similarity and that is the price. Price इस विस्की का रखा गया है ₹4150 for this 700 ml bottle, जो कि आती है 40% अल्कोहल परसेंटेज के साथ। मंकी शोल्डर से सिर्फ 10 रुपये सस्ती है ये विस्की। सो It's interesting to see because इस प्राइस रेंज में काफ़ी और सिंगल मॉल्ट्स विस्की आपको मिल जाती हैं। 12 years old single malts, in fact जो एक एज स्टेटमेंट जो इस विस्की में नहीं आती है। मंकी शोल्डर विस्की के साथ मेरी एक कंप्लेन रहती है that I do feel that slightly over priced, but क्या ये विस्की टेस्ट में उस प्राइस को जस्टिफाई कर पाएगी? Let's find out. Relatively light colour है इस विस्की का, it's more like a yellowish golden colour, हालांकि इसमें आर्टिफिशियल कलरिंग का यूज़ करा गया है। But one thing which I have to say कि जो अरोमा है इस विस्की का मुझे यहाँ तक आ रहा है, जबकि इतना दूर है मुझसे glass, and it's very pleasant. So चलिए नोजिंग शुरू करते हैं। Yeah, it is actually a very strong aroma, but ऐसा नहीं है अरोमा कि आपको जो आपको लगेगा कि it's unpleasant. It's very nice, pleasant, honeydew, melon, very similar to any Speyside whisky जो आप नोज करेंगे। A bit of vanilla on the nose as well. I'll have to say कि काफ़ी सिमिलर है, maybe something like a Glenfiddich या फिर Singleton, not similar to Monkey Shoulder. I think nose के मामले में अगर मैं कंपैरिजन करूँ, it's not that similar to Monkey Shoulder, but there is a nice bit of fruitiness in this. There is a bit of honey जो मुझे आ रहा है, a good you do feel that nice flow जो आपको लेके जा रही है आपके नोज को, जो अरोमा को, it's like a nice river flowing. But let's taste it. Okay, just a very very pleasant experience. बहुत सारे नोट्स मुझे आ रहे हैं, बहुत सारे फ्लेवर्स आ रहे हैं, but there is no one flavour जो स्टैंड आउट कर रहा है। It's which is could be a good thing or a bad thing depending on what you expect from your whiskey. Definitely a nice bit of fruitiness जो इस विस्की से मुझे आ रही है। Specifically if I talk about, there is a nice green apple which I'm getting, a bit of pear, a bit of honey, but एक हल्की सी स्पाइसीनेस है इस विस्की में जो एंड में फील होती है आपको।
But overall a very smooth, very tender and very pleasant experience. किसी नदी किनारे आप जाए, वहाँ एक कुर्सी लगाएं और अपने पैर रख दें पानी में, जैसे जैसे नदी बहती रहेगी आपके पैरों को ठंडा ठंडा पानी टच करता रहेगा आपके पैरों से। जो वो रिलैक्सिंग एक्सपीरियंस है, वैसा एक्सपीरियंस आप इस विस्की के साथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। It's a very nice free flowing whisky. There is maybe a bit of complexity क्योंकि थोड़ा सा इवॉल्व होती है whisky, there is a bit of depth, but ultimately I'll say it's a very nice beginner whiskey. Easy to sip, and I think this will go well with on the rocks or with cocktails as well. Even अगर आप सोडा के साथ पीना चाहते हैं अपनी विस्की को, this should taste well because काफ़ी सारे फ्लेवर्स हैं इस विस्की में, काफ़ी अच्छा एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कवर करती है, but at the same time बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स भी नहीं है कि आपको लगे कि इस विस्की को आप मिक्स नहीं कर सकते हैं। Overall a nice package in the bottle. अगर मैं बात करूँ स्कोरिंग की, there is no doubt that it's a very good whisky. एक ऐसी विस्की है जो स्पेसाइड रीजन को एक बॉटल में कैद करके आपको आपके सामने पेश करती है। And if you really want to experience a good Speyside whisky, then it's definitely not a bad choice. However, I have tasted better whiskies in this price range. But regardless, उस पर हम आएंगे value for money पे. But I think if in as far as taste is concerned, I will give this whiskey 8.8 out of 10. अगर बात करी जाए वैल्यू फॉर मनी की, I think ये ऐसा टॉपिक है जो जिसमें मैं ज़रूर डेफिनेटली अपना ओपिनियन डालना चाहूँगा that this is a whisky जिसे लॉन्च किया गया है न्यू विस्की ड्रिंकर्स को टारगेट करते हुए। ऐसे लोग जो विस्की पीना सीख रहे हैं, single malt ट्राई करना शुरू कर रहे हैं, and I do think that उन लोगों के लिए बहुत अच्छी विस्की है। It has a very nice taste profile which is very well suited for young drinkers. But price इसका रखा गया है 4150, which is not that affordable, specially considering in mind कि इस प्राइस रेंज से कम में आपको काफ़ी और सिंगल मॉल्ट्स मिल जाएंगी जो एज स्टेटमेंट के साथ आती हैं, 750 ml की बॉटल में आती हैं। ये 700 की ml की बॉटल है तो 50 ml कम मिल रहा है आपको इसमें। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बट it really matters जब वो चीज़ें आप ऐड करते रहते हैं। सो चाहे 200-300 रुपये ज़्यादा महंगी हो, चाहे एज स्टेटमेंट ना हो, चाहे 700 ml की बॉटल में हो, लेकिन जब इन सारी बातों को आप जोड़ते हैं then it doesn't look like a very good deal. एक अच्छी विस्की है, थोड़ी सी ओवर प्राइस्ड है। I think this is one area where they can look at. I will give it 7.6 out of 10 for value for money. थोड़ा सा लीनियंट हो रहा हूँ मैं, but I think that it's a good whisky, so worth trying, but they should look at the pricing.
सो इसका MB's man cave score होता है 8.2 out of 10। And yes, I will compare it with Monkey Shoulder. उसके लिए अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा क्योंकि I think काफ़ी इन डेप्थ एक ब्लाइंड टेस्टिंग कंपैरिजन करना पड़ेगा इसका मंकी शोल्डर के साथ। So that is coming in a future video. तब तक लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल पर सब्सक्राइब भी करिए। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए चीयर्स।